नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं BTSC staff nurse के बारे में। दोस्तों BTSC staff nurse results के बारे में और BNRC से रिलेटेड आज की टॉपिक रहने वाली है। दोस्तों आज की टॉपिक दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है दोस्तों उन कैंडिडेट के लिए जिनके जिनको Confusion है BNRC को लेकर और रिजल्ट्स को लेकर। दोस्तों BNRC को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनको Confusion है कि हम BNRC पहले क्यों जमा करें, पहले मेरी जॉब लग जाएगी, मेरी मेरी मेरिट लिस्ट आ जाएगी तब मैं BNRC को जमा करूँगा, पहले क्यों जमा करूँ। यदि हमारा BNRC जमा करने के बाद भी यदि हमारा नहीं आता मेरिट में नाम, लिस्ट में नाम नहीं आएगा तो मैं क्यों जमा करूँ। तो इससे रिलेटेड बहुत सारे स्टूडेंट को Confusion है, तो इनकी उन सारे स्टूडेंट का Confusion आज दूर करने वाले हैं। तो दोस्तों प्लीज़ आप लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, तभी आपको पूरी बातें आपको समझ आएंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि दोस्तों हमारे पास एक कमेंट्स आया, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं उपेंद्र सिंह जी ने हमको कमेंट किया है और क्या लिख रहे हैं कि यहाँ पे देख सकते हैं इनकी कमेंट्स क्या हैं। ऐसे कैसे होगा, पहले रिजल्ट्स आए कि कंफर्म हो जाए कि सिलेक्शन नहीं हुआ और मैंने BNRC रजिस्ट्रेशन कर ले, अगर सिलेक्शन नहीं हुआ तो फिर अपने स्टेट में कराना होगा रजिस्ट्रेशन। तो जी उपेंद्र जी, आपके मतलब कहने का मतलब ये है कि यदि हमारा BNRC हम जमा कर दे, यदि हमारा बिहार में नहीं हुआ, मेरिट में नाम नहीं आया, तो फिर हमें अपना रजिस्ट्रेशन अपने स्टेट में कराना होगा, यानी कि यूपी से हो तो यूपी में कराना होगा, जिस स्टेट से हो। तो हाँ, ये कंफर्म है कि यदि आपका सिलेक्शन नहीं होता है, मेरिट में नाम नहीं आता है, तो आपको सिलेक्शन आपका फिर रजिस्ट्रेशन अपने स्टेट में कराना होगा। फिर दूसरा कमेंट्स क्या है यहाँ पे देख सकते हैं। तो इनका कहने का मतलब ये है, राजा का कहने का मतलब ये है कि जब तक जॉब नहीं मिलेगा तब तक हम BNRC क्यों करें, अगर हमारा होगा तो हम करेंगे, नहीं रखना तो अदर स्टेट के तो फॉर्म क्यों भरवाए। यानी कि इनके कहने का मतलब ये है जब नहीं रखना था तो फॉर्म क्यों भरवाएं। तो दोस्तों आपको एक चीज़ बता दें कि इसमें आप लोग की बहुत बड़ी Confusion है कि उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि आपको BNRC जमा करना अनिवार्य है। अभी मैं आपकी सारी डाउट क्लियर कर देंगे। अभी आपको हम एक, एक चीज़ दिखाते हैं, उसमें आपकी सारी डाउट क्लियर हो जाएगा। बस आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अब तीसरा कमेंट्स क्या है यहाँ पे देख सकते हैं। तो तीसरा कमेंट्स है रमाकांत यादव जी का कि इनके कहने का मतलब ये है कि कुछ बच्चे कह रहे हैं कि अगर बिहार बी, सॉरी अगर बिना BNRC वाले बच्चे को लेते हैं तो इस मामले में केस होगी सत्रह मार्च तक ही समय था, क्या ये सही है? तो हाँ, आपके कहने का मतलब ये है कि बिना BNRC वाले बच्चे को यदि लेते हैं तो इस मामले में केस होगी। तो अभी आपकी हम डाउट्स क्लियर कर दे रहे हैं, बिना BNRC वाले बच्चे को नहीं ले सकते हैं। यहाँ पे आपको हम एक और कमेंट्स दिखा रहे हैं, फिर आपको कि सारी डाउट्स को क्लियर कर देंगे। तो दोस्तों चौथा कमेंट्स है परवेज जी का। यहाँ पे इन्होंने साफ साफ लिखा है कि नोटिफिकेशन में लिखा है रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है तो आयोग गलत नहीं करेगा, विदाउट रजिस्ट्रेशन कोई नहीं लेगा। हमने बात किया है BTSC ऑफिस में, क्लियर बोल रहा है रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, है ही होना चाहिए। यानी कि इनके कहने का मतलब ये है परवेज जी का कि BTSC ऑफिस में इन्होंने बात किया है, वहाँ पे वो लोग बोले हैं कि BNRC कंपलसरी होना ही चाहिए, तभी आपकी मेरिट लिस्ट जारी कर। यहाँ पे आप लोग की हम सबसे बड़ी Confusion को दूर करने जा रहे हैं। यहाँ पे आप लोग जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट Confusion में हैं कि BNRC जमा करेंगे तभी हमारा, हम नहीं जमा करेंगे रिजल्ट आउट होगा तब हम BNRC जमा करेंगे। दोस्तों यहाँ पे अब आयोग ही वहाँ की जो BTSC ऑफिस में जो वो लोग चाहेंगे वही होगा। यहाँ पे आप लोग की डाउट्स क्लियर कर रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये बिहार सरकार यानी कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग उन्नीस हार्डिंग रोड पटना के तहत ये है, लेकिन ये पिछले साल का है। जैसे कि आप लोग के समझने के लिए हम एक आप लोग की Confusion को दूर करने के लिए बता रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ है, और ये जो नोटिफिकेशन ये पिछले वर्ष का है, लेकिन आपकी Confusion दूर करने के लिए आपको हम दिखा रहे हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जहाँ पे आपको देख के आपको खुद समझ आ जाएगा कि हाँ क्या सही है क्या गलत। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं उक्त अवधि में समर्पित आवेदनों के निबंधन, निबंधन मतलब होता है रजिस्ट्रेशन यानी कि BNRC के अपरिवर्तनीय कॉलम को छोड़कर यानी कि BNRC को छोड़कर सुधार मतलब मॉडिफिकेशन भी किया जा सकता है, यानी कि और भी चीज़ों में आपकी सुधार किया जा सकता है BNRC को छोड़कर। यह सुधार कुछ क्षेत्रों में मात्र एक ही बार संभव है, यानी कि जो आपका BNRC है उसको छोड़कर, जो आपका निबंधन प्रमाण पत्र है उसको छोड़कर और भी सारी चीज़ें जैसे कि आपका क्रीमी लेयर हो गया, जाति प्रमाण पत्र हो गया, आय प्रमाण पत्र हो गया, इन सब चीज़ों में आपको एक बार सुधार करने के लिए मौका दिया जा सकता है, ना कि BNRC में। जैसे कि दोस्तों जो भी स्टाफ नर्सेस की काउंसलिंग करा चुका है उन सब सभी स्टूडेंट को पता होगा कि एक मौका दिया गया था, जैसे सत्रह मार्च तक आपको टाइमिंग दिया गया था कि जो अपना आय जात प्रमाण पत्र बहुत सारी चीज़ें थी, क्रीमी लेयर हो गया, कैरेक्टर सर्टिफिकेट हो गया या पुलिस वेरिफिकेशन हो गया, सारी चीज़ें नहीं जमा की हैं, उनको एक टाइमिंग दिया गया था कि आप इतने मतलब सत्रह मार्च तक आप इसको जमा कर देना है कंपलसरी। और बहुत सारे स्टूडेंट थे जो BNRC नहीं जमा किए थे, उसकी फ़ोटो कॉपी जमा करनी थी, वो एक रसीद लगाए थे जहाँ पे वहाँ पे एक रसीद मिला था, उसको लगा के यानी कि वो रसीद लगा के वो सारे स्टूडेंट सारे कैंडिडेट अपना काउंसलिंग कराए थे। बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिनको BNRC टाइम से नहीं मिल पाया था, वो अपना रसीद लगा के काउंसलिंग करा चुके थे। फिर उनको एक टाइमिंग दिया गया था सत्रह मार्च तक कि आप अपना फ़ोटो स्टेट करवा के जब आपको आपकी BNRC मिल जाएगी तब आप क्या करना है, फ़ोटो स्टेट करा के आपको जमा कर देना है सत्रह मार्च तक। एक एप्लीकेशन लिखना था, उसमें उसमें सारी बतौर लिखना था कि हम ये ये चीज़ नहीं जमा किए हैं, अब वो सारी चीज़ें हम फिर जमा करने हैं कर रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ पे आपको एक स्लिप मिली होगी, ठीक है। इस पर हम सारी वीडियो बनाएंगे, एक बार आपको सारी चीज़ें बताएंगे। तो दोस्तों आप लोग के यहाँ पे Confusion दूर हो गई होगी कि यहाँ पे गवर्नमेंट यदि बिहार सरकार चाहेगी, वहाँ BTSC के जो स्टाफ्स होंगे वो चाहेंगे तभी आप जिनके BNRC नहीं जमा है उनकी कट ऑफ यानी कि मेरिट निकलने निकलेगी, वरना उन लोग की मेरिट नहीं निकाली जाएगी। जहाँ तक मेरा मानना है, यहाँ तक आपकी वीडियो, यहाँ पे हम जो चीज़ आपको दिखा रहे हैं इससे आप लोग की Confusion दूर हो गया होगा कि बिहार सरकार, बिहार BTSC स्टाफ, वहाँ के जो भी कैंडिडेट हैं उनको वही स्टाफ चाहेंगे तो ही आपके बिहार सरकार चाहेगी तो ही आपके बिना BNRC वाले कैंडिडेट का मेरिट में नाम आ सकता है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो बोल रहे हैं कि डायरेक्टली बोल रहे हैं कि बिना BNRC हम BNRC क्यों जमा करें। वहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि आपको BNRC जमा करना कंपलसरी है, ठीक है। वहाँ पे बिहार सरकार ने आपको फोर्स नहीं किया था कि आप, आप एप्लीकेशन ऑनलाइन करो या ज़बरदस्ती भरो। वहाँ पे सारी चीज़ें आपको बिहार सरकार की एक चीज़ें खासियत हमें बहुत ही अच्छी लगती है कि वहाँ पे सारी चीज़ें आपको एक एक चीज़ के नोटिफिकेशन में लिखा रहता है कि ये ये चीज़ें सारी आपको कंपलसरी जमा ही करनी है। वहाँ पे साफ साफ लिखा रहता है, लिखा था कि आपको BNRC बिहार का कंपलसरी है, बिना BNRC का आपकी रजिस्ट्रेशन वहाँ पे आपकी ऑनलाइन या जो भी चीज़ें काउंसलिंग मान्य नहीं है, तो आपकी BNRC जमा करना ही करना है। तो सारी Confusion दूर हो गई होगी दोस्तों। और रिजल्ट्स की रही बात तो दोस्तों आपको आप लोग के रिजल्ट्स सेकेंड या थर्ड वीक तक आने ही वाली है, आप लोग वेट करिए, आप लोग के बीच में जल्दी आप लोग की रिजल्ट्स पब्लिश होने वाली है। तो इस जून के लास्ट वीक तक आप लोग की रिजल्ट्स पब्लिश हो जाएगी, जहाँ तक मेरा मानना है। और दोस्तों और रही बात बात करने की कि कोई बोल रहा है कि हम बात किए हैं BNRC BTSC ऑफिस में और हमको बताएं कि इतने तारीख, वो आपको एग्जैक्ट आपको कंफर्म डेट नहीं बता सकते हैं, ठीक है, कि आपकी इतने तक रिजल्ट आएगी। वो भी एक अनुमान के तौर पे बताते हैं कि इतने तक के इतने तक के बीच में आएगा, ठीक है। तो दोस्तों शायद ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो इस चैनल पर नए विजिट करें इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के घंटी को दबा लें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँचे और आप मेरी वीडियो से रूबरू हो सकें। सो थैंक यू दोस्तों।